हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, bpsc पोस्ट के अंतर्गत आज हम लोग जानेंगे अनुमंडल पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग कल्याण पदाधिकारी के बारे में। सड़सठवीं bpsc में ये वैकेंसी आई है और सड़सठवीं bpsc में ये वैकेंसी बाद में जोड़ी गई है 139 पोस्ट के लिए, जिसके job profile के बारे में पूरे विस्तार से हम लोग जानेंगे। हम लोग जानेंगे कि इनकी पोस्टिंग कहाँ होती है, facilities कौन-कौन सी मिलती है, इन्हें कितनी salary मिलती है, इनको क्या-क्या काम करने पड़ते हैं और promotion के क्या स्कोप है, पूरे विस्तार से जानेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, हम लोग bpsc पोस्ट डिटेल के अंतर्गत जानेंगे आज हम लोग sub divisional BC and EBC welfare officers के बारे में, ठीक है। इनको generally sub divisional welfare officer के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, इस पूरे पोस्ट के job profile के जानने से पहले मैं आपको बता दूं कि सड़सठवीं bpsc की तैयारी के लिए मैंने अपना होमवर्क सीरीज और टेस्ट सीरीज प्रारंभ कर दिया है। इसके लिए आपको GS AAJTAK का मोबाइल ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। GS AAJTAK का मोबाइल ऐप डाउनलोड कीजिए। मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के बाद इस कोर्स के साथ इनरोल होइए और 60 दिन में अपनी तैयारी को पूर्ण कीजिए, ठीक है। काफ़ी महत्वपूर्ण है और आज ही आप लोग इस मोबाइल ऐप को डाउनलोड करेंगे और साथ-साथ हमारे कोर्स के साथ भी जुड़ेंगे। तो चलिए जानते हैं sub divisional BC and EBC welfare officer के बारे में, जो बाद में क्या किया है bpsc ने 139 पोस्ट इसके लिए ऐड किया है और ये नया पद है। इससे पहले शायद इसका पद वैकेंसी नहीं आया था। और अनुमंडल पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण पदाधिकारी के नाम से ये जाना भी जाता है। तो सबसे पहले हम लोग रिक्रूटमेंट की बात कर लेते हैं। तो रिक्रूटमेंट आप लोग देख ही रहे हैं कि bpsc ने इसकी वैकेंसी निकाली है, तो डेफिनेटली इसकी जो रिक्रूटमेंट एजेंसी होगी वो bpsc होगी और bpsc कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंतर्गत इसकी रिक्रूटमेंट करती है। यह ग्रुप बी का जॉब है, ठीक है। किसका जॉब है ये? ग्रुप बी का जॉब है। और पद का नाम आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, वो है sub divisional BC and EBC welfare officer या, या अनुमंडल पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण पदाधिकारी। क्योंकि इससे पहले आप लोग देखे होंगे कि मैंने एक पोस्ट के बारे में बताया था आपको, S C S T welfare officer, ठीक है। तो अगर आपने उस वेलफेयर ऑफिसर, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो देखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसकी भी पद, इसकी भी पद सड़सठवीं bpsc में है, S C S T welfare officer, और एक अलग से पद जोड़ा गया है वो है BC and EBC welfare officer का पद, ठीक है। अब हम लोग जान लेते हैं कि कंट्रोलिंग अथॉरिटी कौन होता है, आपका सारा जो कार्य है किसके डायरेक्शन में करना पड़ता है और आपके ट्रांसफर पोस्टिंग कौन से विभाग के अंतर्गत होती है। तो सबसे पहले मैं जो बता दूं कि आपकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी भी पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग होता है, ठीक है। आपकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी कौन होती है? पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग। और आपका जो पोस्टिंग है, ठीक है, पोस्टिंग आपको अनुमंडल स्तर पर होता है। क्योंकि नाम में ही आपका अनुमंडल लगा हुआ है तो स्पष्ट है कि आपका पोस्टिंग कहाँ होगा, अनुमंडल स्तर पर होगा, ठीक है। और अनुमंडल स्तर पर पोस्टिंग होगा, चूंकि आपका ये स्टेट लेवल का कैडर है, कैडर क्या है आपका, स्टेट लेवल का कैडर है, तो आपको कहीं भी होगा तो अनुमंडल लेवल पर ही पोस्टिंग होगी और ट्रांसफ़र पोस्टिंग भी अनुमंडल लेवल पर ही होगा, ठीक है। और ट्रांसफ़र पोस्टिंग कौन करेगी? ये करेगी आपका पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, जो आपको अपॉइंटमेंट अथॉरिटी है, जो आपका कंट्रोलिंग अथॉरिटी है, जहां से आप कंट्रोल होते हैं, ठीक है। चूँकि ये स्टेट लेवल का कैडर है तो डेफिनेट रूप से आपको कभी भी होम डिस्ट्रिक्ट में पोस्टिंग नहीं मिलेगा, ठीक है, होम डिस्ट्रिक्ट में पोस्टिंग नहीं मिलेगा। तो ये निश्चिंत हो जाए कि आप अगर इस पद पर आते हैं या bpsc के किसी भी पद पर आते हैं तो एक स्टेट लेवल का कैडर होता है जिसमें आपको होम डिस्ट्रिक्ट नहीं दिया जाता है। तो अब आप जान गए हैं कि आपका रिक्रूटमेंट कौन होता है, आपका पोस्टिंग कहाँ होती है, ट्रांसफ़र कौन करता है। अब हम लोग जान लेते हैं कि आपकी salary क्या है। तो ऑलरेडी bpsc की जब वैकेंसी आया था तो उसमें आपको बताया गया है कि आपका जो पे स्केल है वो सेवेंथ पे कमीशन के अनुसार लेवल सेवन का है। लेवल सेवन का पद है तो डेफिनेट रूप से ये छठे पे कमीशन के अनुसार छियालीस सौ ग्रेड पे के अंतर्गत आएगा और S C S T welfare officer भी इसी ग्रेड पे के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। S C S T welfare officer भी इसी ग्रेड पे के अंतर्गत आते हैं। तो अगर आपका पे लेवल सेवन का पद है तो डेफिनेट रूप से आपका जो बेस पे बैंड हो जाएगा वो चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के आपका एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच का पे बैंड होगा। और आपकी बेसिक salary, बेसिक salary कितनी हो जाएगी, चौवालीस हज़ार नौ सौ, ठीक है। बेसिक salary चौवालीस हज़ार नौ सौ हो गई। और इस बेसिक salary पर आपको मिलता है डियरनेस अलाउंस, मतलब डीए, मेडिकल अलाउंस, ठीक है, उसके बाद ट्रैवलिंग अलाउंस और सारे अलाउंस जो बिहार गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो डेफिनेट रूप से ये सारे अलाउंस आपको मिलते हैं। अगर वर्तमान में salary की बात कर ले तो अभी आपको salary साठ हज़ार प्लस मिलेगा, ठीक है, साठ हज़ार प्लस salary आपको मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा पद है और salary के मामले में भी काफ़ी अच्छा पद है। और आगे देखेंगे इसका job profile इतना बढ़िया है कि आप सोच सकते हैं कि आप अगर एसडीएम नहीं मिलता है, एसडीएम अगर आप नहीं बन पाते हैं तो अगर पब्लिक फील्ड में काम करना है तो ये पद आपके लिए बेहतर हो सकता है। अब हम लोग देखते हैं थोड़ा promotion के क्या स्कोप्स हैं, क्योंकि promotion के स्कोप सबसे महत्वपूर्ण होता है कि आपका जो, जो जिस पद पर हैं उसमें आपका फ्यूचर क्या है। तो फ्यूचर की बात जानने से पहले हम लोग ये जो आप देख रहे हैं चार्ट, ये है संगठनात्मक चार्ट है, ठीक है।
S T S T welfare के संगठन का चार्ट है। तो इस संगठन के चार्ट को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको स्पष्ट रूप से पता चल जाएगा कि आपका promotion का क्या स्कोप है। तो सबसे पहले अगर संगठन के शीर्ष पर हैं वो हैं सचिव। संगठन के शीर्ष पर हैं सचिव, मतलब इस डिपार्टमेंट के सचिव हैं। और इस इनके तीन विंग हैं, एक है प्रबंधन, ठीक है, प्रबंधन निदेशक का, और एक विशेष सचिव का, और एक निदेशक का, ठीक है। तो ये तीन विंग है और तीनों के अलग-अलग अंग भी है, ठीक है। और सचिव जो भी होते हैं वो IAS लेवल के पदाधिकारी ही होते हैं। आप कहाँ हैं इसे इसके बारे में देखते हैं। तो आप कहाँ हैं? आप हैं यहाँ अनुमंडल कल्याण पदाधिकारी, ठीक है। जनरली आपको क्या बोला जाता है? अनुमंडल कल्याण पदाधिकारी, मतलब सब डिविजनल वेलफेयर ऑफिसर, ठीक है। Sub divisional welfare officer S W O के नाम से भी आपको जाना जाता है। तो अगर आप अनुमंडल पदाधिकारी हैं तो पहली पोस्टिंग आपकी क्या हो जाएगी? पहली पोस्टिंग हो जाएगी जिला कल्याण पदाधिकारी के रूप में, मतलब 10 वर्षों के बाद जब आप अपने सर्विस को 10 वर्ष पूरा कर लिए होंगे, ठीक है, तो दस, 10 वर्ष के बाद आपका जो पहला promotion, promotion होगा वो हो जाएगा जिला कल्याण पदाधिकारी के रूप में। और अब आप अनुमंडल से आपकी पोस्टिंग भी हो जाएगी जिला स्तर पर, ठीक है, अनुमंडल से आपकी पोस्टिंग भी जिला स्तर पर हो जाएगी। उसके बाद जब आपका दूसरा promotion जो हो जाएगा वो डायरेक्ट आपका जिला स्तर के निदेशालय में आप काम करेंगे, मतलब उप निदेशक के रूप में आप काम करेंगे, ठीक है। उप निदेशक मतलब जिला स्तर पर जो वेलफेयर ऑफिसर का बीसी और EBC Welfare ऑफिसर है उसके डायरेक्टर आप बन जाएंगे, ठीक है। तो ये आपकी दूसरी पोस्टिंग होगी। इसके बाद, इसके बाद आप अवर सचिव, उप सचिव, संयुक्त सचिव, विशेष सचिव तक डेफिनेट रूप से आप जा सकते हैं। तो promotion का अगर स्कोप देखा जाए तो डेफिनेट रूप से अच्छा खासा स्कोप है और आपके फ्यूचर का भी अच्छा स्कोप इसमें है, चूँकि promotion के आपके बहुत सारे इसमें पद हैं जिसमें आप प्रमोट होकर जा सकते हैं। मतलब आप सचिव तक तो नहीं जा सकते हैं, लेकिन अवर सचिव, उप सचिव तक डेफिनेट रूप से आप जा सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा पद है promotion के हिसाब से भी, salary के हिसाब से भी। अब हम लोग जान लेते हैं कि आपको कौन-कौन सी facilities मिलती है। तो अगर मैंने पहले ही बताया कि आपकी पोस्टिंग कहाँ होती है, अनुमंडल स्तर पर होती है। जब अनुमंडल स्तर पर पोस्टिंग होगी तो आपको क्या मिलेगा? आवास की सुविधा मिलेगा, गाड़ी की सुविधा मिलेगी, आपके पास कार्यालय में प्यून और आवास में प्यून होंगे, आपको बिजली बिल और फ़ोन बिल ये सभी गवर्नमेंट के द्वारा पे किए जाएंगे। मतलब ये सारे चीज़ आपको facilities मिलने वाला है। मतलब यूँ समझ लीजिए कि एक एसडीओ को, एसडीएम को, ठीक है, एक एसडीएम को जो facilities मिलती है वो सारी facilities आपको मिलेगी, ठीक है, बशर्ते गार्ड नहीं मिलेंगे, ठीक है, गार्ड छोड़कर बाकी सारी facilities आपको मिलेगी। तो काफ़ी अच्छी facilities के मामले में भी देखा जाए तो इस ये एक अच्छे पद कहे जा सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग जान लेते हैं थोड़ा आपका कार्य क्षेत्र कहाँ है, आप कार्य कहाँ से करेंगे। तो डेफिनेट रूप से आपका काम जो है वो कल्याण से जुड़ा हुआ है और पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग के काम से जुड़ा हुआ है, कल्याण से जुड़ा हुआ है। तो डेफिनेट रूप से आपका क्षेत्र जो होगा अनुमंडल से लेकर ग्रामीण स्तर तक होगा, ठीक है, अनुमंडल से लेकर ग्रामीण स्तर तक होगा। आप जो होंगे, जो आप ब्लॉक लेवल पर कल्याण पदाधिकारी होगा उसको आप निर्देशित करेंगे, उसको आप समय समय पर डायरेक्शन देंगे और जो भी सरकार की योजनाएं हैं वो ब्लॉक लेवल पर आप ब्लॉक कल्याण पदाधिकारी के द्वारा आप उसे संचालित करेंगे। उसके बाद ब्लॉक जो होगा वो पंचायत स्तर पर इसे संचालित करेगा, ठीक है, और पंचायत जो होगा वो ग्राम स्तर पर इसको संचालित करेगा। मतलब आपका जो कार्य क्षेत्र होगा वो सब डिवीजन से लेकर विलेज तक होगा। मतलब ये पब्लिक फील्ड है और काफ़ी पब्लिक फील्ड में आपको अपने प्रतिभा को दिखाने का, अपने मतलब जो पब्लिक अगर सेवा की भावना है आप में, तो उस भावना को व्यक्त करने का एक अच्छा अवसर आपको मिल सकता है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपको काम कौन-कौन से करने पड़ेंगे। तो आपको काम करने की बात आएगी तो काम आपका काफ़ी वेरिएशन वाला है। सबसे पहला काम है कि अत्यंत पिछड़े वर्ग के वजीफा प्रदान करना, मतलब वजीफा मतलब हो गया उनके विकास से संबंधित कार्य को करना। अति पिछड़ा वर्ग के छात्रों के पुस्तकों, सहायक सामग्री के लिए, अगर अति पिछड़ा वर्ग के जो भी छात्र हैं उनके पढ़ाई लिखाई के लिए भी आपको पुस्तक सामग्री अनुदान के रूप में प्रदान करना पड़ेगा। वहीं अति पिछड़ा वर्ग के सदस्यों के विकास के लिए भी जो ऋण योजनाएं सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है वो सभी ऋण योजनाएं उपलब्ध कराना आपकी ड्यूटी होगी। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए छात्रावास की स्थापना करना, उसका प्रबंधन करना, उसकी देखरेख करना, ठीक है, आपके माध्यम से ही होगा। अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए अगर किसी तरह की कोई दिक्कत है तो उसके लिए आप सहकारी समिति का गठन कर सकते हैं। अत्यंत पिछड़े वर्ग के लाभ के लिए शैक्षणिक सांस्कृतिक संस्थाओं की स्थापना करना होगा आपको और सहायक अनुदान प्रदान करना होगा। पिछड़े वर्ग के लिए भी यही विकास के काम करना पड़ेगा। पिछड़े वर्ग के लिए भी पुस्तक सामग्री, मतलब जो काम अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए करना पड़ेगा वही काम आपको पिछड़ा वर्ग के लिए भी करना पड़ेगा। इसके अलावा इसके अलावा आपको पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के वित्त से जुड़ा हुआ काम भी, मतलब उनके विकास में अगर किसी तरह का वित्तीय आवश्यकता होगी तो उसके लिए भी आपको वित्त निगम की सहायता से आपको उनको ऋण उपलब्ध कराना पड़ेगा, उनको वित्त उपलब्ध कराना पड़ेगा और साथ-साथ जो भी सरकार के द्वारा जो योजनाएं बनाई जाती हैं पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग के विकास के लिए, उसे आपको क्रियान्वित करना पड़ेगा अपने सब डिवीजन लेवल पर, ठीक है। मतलब इससे स्पष्ट हो गया है कि आपको पिछड़े वर्ग और अति पिछड़े वर्ग के सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देना पड़ेगा। इसके अलावा इसके अलावा जो काम होगा वो आपको होगा कि समय समय पर वरीय पदाधिकारी को, ठीक है, वरीय पदाधिकारी को आपको डाटा उपलब्ध कराना पड़ेगा। अति पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग से जुड़ा हुआ डाटा, उनके विकास से जुड़ा हुआ डाटा, उनके जो भी कमियां हैं उससे जुड़ा हुआ डाटा, ये सारे डाटे आपको उपलब्ध कराना पड़ेगा। और जो भी रिपोर्ट ज़रूरत पड़ेगा आपके वरीय पदाधिकारी को वो आपको उपलब्ध कराना पड़ेगा। और समय समय पर वरीय पदाधिकारी आपके कार्यों के निरीक्षण के लिए आपसे कह सकते हैं, या समय समय पर बड़ी आपके जो भी वरीय पदाधिकारी हो या बिहार सरकार हो, वो ऐसे वो जो है आपको पिछड़े वर्ग और अति पिछड़े वर्ग के विकास के लिए आपको कार्य सौंप सकते हैं, ठीक है। तो ये थे job profile, ठीक है, पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग कल्याण पदाधिकारी के, मतलब बीसी और EBC welfare officer के ये job profile थे। दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डेफिनेट रूप से डाउनलोड कर लीजिए। और bpsc से जुड़े हुए कोर्स इस पर हमेशा चलते रहते हैं, इसलिए आपको फ़ायदे में रहेंगे और आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिया, और साथ साथ अगर आप हमसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी फॉलो कर सकते हैं। यहाँ एक चैट ग्रुप है, ठीक है, ये चैट ग्रुप है जिसमें आप अपनी समस्याओं को रख सकते हैं और ये आपको यहाँ से हमारे चैनल से और हमारे कोर्स से संबंधित जो भी इन्फॉर्मेशन है यहाँ से आपको मिलता रहेगा। साथ साथ आप हमारे हमारे साथ फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं। फेसबुक मेरा पेज है, फेसबुक पेज पर भी आप हमारे हमें फॉलो कर सकते हैं। तो ये सारे चीज़ें हैं जो आप समझ गए होंगे कि अनुमंडल पदाधिकारी जो है, अनुमंडल कल्याण पदाधिकारी, उनके ये सारे जॉब प्रोफाइल्स, प्रमोशंस और पोस्टिंग से लेकर के आपने सारे पहलुओं को देखा। तो डेफिनेट रूप से आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ।